Hello learners, welcome back to the channel. My name is GUFRANA ASMAT और आज है 26th October 2021। तो चलिए हम जल्दी से देखते हैं कि prelims pointers daily newspaper analysis में आज हमारे पास कौन-कौन सा इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको याद करना है। तो आज का जो पहला टॉपिक है वो मुल्ला पेरियार डैम से रिलेटेड है। तो मुल्ला पेरियार डैम की ये बात है कि ये जो डैम है इसके बारे में हमेशा न्यूज़ आते रहता है between two states, that is Kerala and Tamil Nadu. बात यह है कि ये डैम तो आपकी केरला में है, लेकिन इस डैम का जो पानी है उस पानी का कुछ हिस्सा जो है वो डाइवर्ट होता है तमिलनाडु के तरफ भी, और तमिलनाडु उस पानी को इरिगेशन के लिए यूज़ करती है। तो प्रॉब्लम क्या हुआ था कि ये मुल्ला पेरियार डैम जो है ये एक ग्रेविटी डैम है केरला में। ये 126 ईयर ओल्ड बराज है जि, जिसका जो इनिशियल लाइफ था वो 50 इयर्स का था, बट इसने अपने इनिशियल लाइफ को आउटलिव कर दिया है, उससे बहुत ज़्यादा सा, सालों तक ये एक्स्ट्रा चला है। ये डैम अगर केरला में है तो वेस्टर्न घाट्स में है। पेरियार, मुल्ला पेरियार से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसके एडजेसेंट में है और ये ब्रिटिश कॉलोनियल पीरियड के टाइम में बना हुआ था। ये एक ग्रेविटी डैम है, आपको ये चीज़ याद रखना है। ग्रेविटी डैम का मतलब ये होता है कि ये वो डैम होती है जो अपने वाटर के वेट एंड रेजिस्टेंस को विथस्टैंड कर जाती है, अब खुद के वेट एंड रेजिस्टेंस को विथस्टैंड कर जाती है, उसको ग्रेविटी डैम बोलते हैं। ओके, तो ये एक्चुअली काफ़ी डेंजरस डैम इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनिशियल इसका जो लाइफ स्पैन था वो 50 इयर्स ही था और इसने इसका आउटलिव कर दिया। और एक रीज़न है जिसकी वजह से इसको हजार्डस बोला जाता है, because not because of its age only, age is also one of the factor, but इसका लोकेशन भी जो है वो सिस्मिक जोन 3 में है। सिस्मिक जोन 3 मतलब ये जो सिस्मिक जोन्स होते हैं जोन 1 2 3 4, ये आपके अर्थक्वेक प्रोन एरियाज होते हैं। तो ये अर्थक्वेक प्रोन एरिया में लोकेटेड है, इसलिए ये वाला जो डैम है ये थोड़ा आपका हैजार्डस डैम है। तो जो गवर्नमेंट ऑफ केरला है इसने कुछ रिव्यू स्टडीज़ किया, कंडक्ट किया था 2006 एंड 2011 के बीच में, और ये कंक्लूड किया था कि मुल्ला पेरियार डैम अनसेफ है for passing the estimated probable maximum flood limit. और आईआईटी रुड़की दिल्ली में भी इसका स्टडी हुआ और uh, इसको भी फिट टू बी डिकमीशन करने के लिए बोला गया। लेकिन इसकी डिकमीशनिंग के बारे में जो है वो तमिलनाडु स्टेट हमेशा अपोज करती है। ये इसलिए अपोज करती है क्योंकि जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है it inherited a lease agreement between the former princely state of Travancore now Kerala and the British government. तो इस लीज के हिसाब से तमिलनाडु जो है उस डैम को ऑपरेट करती है और डाइवर्ट करती है 640 million cubic metres of water annually for irrigation and power generation through a tunnel bored into the Western Ghat mountains, जो that forms a wall between the two states. तो बहुत ज़्यादा पानी जो है तमिलनाडु यूज़ करती है मुल्ला पेरियार डैम से, तो इसकी डिकमीशनिंग के वो हमेशा अपोजिशन में रहती है। ये डैम का लोकेशन तो केरला में है, बट ये डैम का जो मेन ऑपरेशन का काम होता है because of the lease agreement between the British government and the former princely state of Travancore, जिसको केरला बोलते हैं, इस लीज के हिसाब से तमिलनाडु इस डैम के पानी को यूज़ कर सकती है। तो अभी ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि जो आपके केरला के चीफ मिनिस्टर है मिस्टर पिनराई, उन्होंने बोला है कि Kerala is working with Tamil Nadu to regulate the water level. तो ये था मुल्ला पेरियार डैम के बारे में। तो अब जब हम डैम्स से रिलेटेड टॉपिक कर रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट डैम्स है जो कभी मैच द फॉलोइंग के बेसिस पे आपको एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो ये सारे नाम अपने आप अपने नोटबुक में कॉपी कर लीजिए और हो सके तो बिल्कुल इसको याद कर लीजिएगा। ओके, आंध्र प्रदेश की दो डैम है, एक नागार्जुना सागर डैम, डैम्स बहुत सारे हैं बट यहाँ पे मैंने जो ये इतना सारा लिया है ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट्स को मैंने सेलेक्ट किया है। ओके, तो Nagarjuna Sagar dam and Srisailam dam, ये दोनों आंध्र प्रदेश में, ये दोनों कृष्णा रिवर में। कृष्णा रिवर में आप एक और डैम ऐड कर लीजिए, वो है अलमट्टी डैम जो कि कर्नाटका में है। तो दो डैम आपको आंध्र प्रदेश में हो गया और एक डैम आपका अलमट्टी डैम वो आपका कर्नाटका में हो गया दोस्तों। तो कृष्णा रिवर के बारे में अगर पता होगा तो आपको कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरीज एंड ऑल भी पता होनी चाहिए। ये अगेन ज्योग्राफी का एक इंडियन ज्योग्राफी का अदर टॉपिक हो जाता है, तो आपको बट फिर भी शॉर्ट में मैं बता देती हूँ। जैसे कि ये कृष्णा रिवर की पहली ट्रिब्यूटरी है जिसको भीमा बोलते हैं, इसकी सब ट्रिब्यूटरी नीरा मानसीना इसकी सब ट्रिब्यूटरी होती है। तो ये मैंने आपको बोला भीमा, मूसी, मुन्नेरू। ओके, ये आपकी मूसी हो गई, ये आपकी मुन्नेरू हो गई। ओके, इससे इसके बाद आपका कोयना, वरना, पंचगंगा, दुग्ध गंगा, घाट प्रभा, मलप्रभा। ओके, तो पंचगंगा, दुग्ध गंगा, घाट प्रभा, मलप्रभा, तुंगभद्रा। तो आप इसको K V P D G M T याद कर सकते हैं, K V P D G M T, Koyna, Varna, Panchganga, Dugdhganga, Ghataprabha, Malaprabha and Tungabhadra. और ऊपर में आपका भीमा जिसकी ट्रिब्यूटरी हो गई नीरा मानसीना, मूसी एंड मनु मनेरू, ये आपकी कृष्णा रिवर का ये सारा ट्रिब्यूटरीज है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में दे, देना है और आप मेक श्योर कि आप इंडियन ज्योग्राफी में इस चीज़ को कवर करते हैं। तो Nagarjuna Sagar and Srisailam and Almatti dam जो हो गया आपका कृष्णा रिवर से रिलेटेड है। नेक्स्ट आपका एक डैम है जो पो, पोलावरम डैम है जो हिमाचल प्रदेश सॉरी पोलावरम डैम है जो आपका वो Godavari, it's not Himachal Pradesh, Polavaram is not in Himachal Pradesh, Pong dam is in Himachal Pradesh. तो पोलावरम डैम जो है वो आपका गोदावरी रिवर से रिलेटेड है। तो गोदावरी रिवर से आपका कौन सा डैम हो गया, पोलावरम डैम हो गया। गोदावरी एक लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट भी गोदावरी में चल रही है, तो वो लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट के बारे में भी हो सके तो आप पढ़ने की कोशिश करिएगा। ओके, नाउ अगर मैं आपको गोदावरी का ट्रिब्यूटरी शॉर्ट में बताऊं तो दुधना, पूर्णा, ओके, तो पेन गंगा, वेन गंगा, पेन गंगा वर, वर्धा, वेन गंगा प्राणहिता। अगर ये आपकी प्राणहिता जा रही है तो उसमें आपकी पेन गंगा, वेन गंगा, वर्धा और ये आपकी प्राणहिता हो जाती है। ओके, तो इसी प्राणहिता के लोकेशन में आपका एक लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट चल रहा है, एक डैम, उस डैम का नाम आप मुझे बताएंगे। इंद्रावती इसकी ट्रिब्यूटरी हो गई, नारंगी, ओके, फिर आपकी सबरी है, बली मेला है, सिलेरू है, बली मेला है, सिलेरू है। और अगर आप इस इस साइड में आ जाएंगे तो प्रवरा, मूला, मांजिरा, मन्नेर, किन्नर सेनी, तो ये ये सारा आपका गोदावरी का है। तो ये आपको मतलब मैं शॉर्ट में यहाँ पे बता रही हूँ क्योंकि मेरा कोई भी मकसद नहीं है इस चीज़ को आपको यहाँ पे याद करवाना या फिर बताना। मैं बस आपको ये रिमाइंड कर रही हूँ कि आप मेक श्योर आप इन सब चीज़ों को कवर कर ले अपने इंडियन ज्योग्राफी के पोर्शन में, क्योंकि इस साल भी यूपीएससी ने दो क्वेश्चन जो है वो रिवर्स से रिलेटेड पूछी थी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के पेपर में। तो पोलावरम आपका गोदावरी हो गया। नेक्स्ट आपकी बियास में है पोंग डैम, वो बियास नदी से रिलेटेड है Pong dam. भा, भाखरा नंगल डैम, कोल डैम, ये आपकी सतलज से रिलेटेड है। ओके, देन आपका नाथपा झकरी डैम सतलज से रिलेटेड है। रावी से रिलेटेड आपका चमेरा डैम हो गई। चेनाब से रिलेटेड आपका दो बलीघार, सलाल डैम, उरी, उरी अटैक आपको उरी पता होगा, वो झेलम से रिलेटेड है। पकाल दुल डैम आपका मरु मरुसदर, ये this is not that important. Okay, फिर नींबू बाजगो, this is also not that important. Okay, ये मैंने आपको बताया। ओके, ये अलमट्टी डैम मैं आपको बता चुकी हूँ। कृष्णा सागर डैम कावेरी से रिलेटेड है। ओके, केरला में दो डैम आपका Mulla Periyar dam and Idukki dam दोनों पेरियार रिवर से रिलेटेड है। अगेन आपको पता होना चाहिए कि पे, पेरियार जो रिवर है इसकी लोकेशन कहाँ पे, ऑब्वियसली केरला में इसकी लोकेशन है, आपको ये चीज़ बिल्कुल पता होगा, बट किस सीक्वेंस में है। जैसे केरला में सबसे पहले जो नदी आती है, अगर मैं ये केरला बनाऊं और मैं ऐसे लिखूं यहाँ पे और वन टू थ्री फोर मैं आपको चार ऑप्शन दूं, तो आप इस पोजीशन में होने चाहिए कि आप इसको नॉर्थ टू साउथ अरेंज कर सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पे पायसवनी रिवर है, ओके, फिर भरतपुझा, जिसको पोनानी रिवर भी बोलते हैं। ओके, फिर आपकी पेरियार आएगी, पेरियार के बाद आपकी पाम्बा रिवर आएगी और सबसे जो नीचे में है उसको पजियार रिवर बोलते हैं, जो क्या आपके तमिलनाडु से स्टार्ट होती है और अरेबियन सी में जाती है। तो ये सब सीक्वेंस भी आपको पता होना चाहिए। ओके, तो ये सारा डैम से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन था, आप इसको याद कर लीजिए। दूसरा जो न्यूज़ है वो साउथ वेस्ट मानसून के बारे में है। ओके, तो साउथ वेस्ट मानसून के बारे में कुछ न्यूज़ है, तो आप इसमें ये पॉइंट्स याद रखिए कि साउथ वेस्ट मानसून के फॉर्मेशन के लिए कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो साउथ वेस्ट मानसून जो होता है, अगर ये हमारा इंडिया है तो ऑब्वियसली मानसून साउथ वेस्ट बोलते हैं क्योंकि मानसून की डायरेक्शन ये होती है, पहले ये केरला को हिट करती है तो ये मानसून की डायरेक्शन होती है, तो इसको साउथ से इसको साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं। तो इस मानसून को बनने के लिए कुछ फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं जिसमें प्रेशर बेल्ट्स एंड ऑल का बहुत महत्व होता है। तो ये इसको बनने के लिए आपका जो टिबेटियन प्लेट्यू है, इंडिया के ऊपर जो टिबेटियन प्लेट्यू है, इसको बहुत ज़्यादा इंटेंस हीटिंग होना चाहिए, जिसकी वजह से अगर यहाँ पे लो प्रेशर डेवलप होगा और आपका हाई प्रेशर यहाँ पे साउथ इंडियन ओशन में हाई प्रेशर डेवलप होना चाहिए। और आपको पता है हवा की डायरेक्शन हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर होती है, तो हाई प्रेशर अगर यहाँ पे लो प्रेशर बन गया है टिबेटियन प्लेट्यू के पास और यहाँ पे आपका हाई प्रेशर है आपका साउथ इंडियन ओशन में मेडागास्कर के पास में, अगर आपकी यहाँ पे अफ्रीका कंट्री होती है, यहाँ पे मेडागास्कर होता है, तो ये बहुत अच्छा एक सिचुएशन बनता है जिससे मानसून आपकी ट्रैवल करती है। ओके, अब factors that influence the onset of south west monsoon. Okay, formation के लिए तो ये फैक्टर, अब ऑनसेट के लिए भी कुछ फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है। अबव पॉइंट्स मतलब ये दोनों पॉइंट होना चाहिए। उसके बाद आपका एक ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम होता है and tropical easterly jet stream होता है, जिसको अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम बोलते हैं, ये दोनों भी इंपॉर्टेंट होता है। और एक I T C Z होता है। तो ये चारों चीज़ होगा तभी आपका मानसून ऑनसेट करेगा। तो ये चारों चीज़ आपको याद रखना है कि एक तो आपका ऊपर में लो प्रेशर होना चाहिए, नीचे में आपका हाई प्रेशर डेवलप होना चाहिए, फिर सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम का फॉर्मेशन, उसके बाद फिर आपका tropical easterly jet stream, African easterly jet stream, इसका फॉर्मेशन और I T C Z के वजह से ये ये कुछ रीजंस है जिसके वजह से आपका मानसून का ऑनसेट होता है। अब देखिए दोस्तों, ये सब अपने आप में एक एक बड़ा बड़ा टॉपिक है और ये आ, सारे आपके स्टैटिक पोर्शन में आते हैं, तो आपको ये सारा टॉपिक भी कवर करना है और बिल्कुल भी आपको अपना जो कॉन्सेप्ट है काफ़ी क्लियर रखना है। और देखिए जैसे मैंने आपको ये बताया था कि जब आपका ईस्टर्न साइड में अगर आपका हाई प्रेशर डेवलप होता है और यहाँ पे आपका लो प्रेशर डेवलप होता है तो मानसून आपकी ऐसे मूव करती है। ओके ओके अब आपका जो ये कुछ टर्मिनोलॉजी है यहाँ पे जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है, नॉर्वेस्टर क्या होता है, काल बैसाखी क्या होता है, cherry blossom, mango shower, Bardoli Chira, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। तो ये ये सारा जो आपका इंफॉर्मेशन है ये आप ध्यान में रख लीजिए कि नॉर्वेस्टर्न जो है, नॉर्वेस्टर जो है वो किस लोकेशन से रिलेटेड है। ये झारखंड, उड़ीसा, ईस्टर्न इंडिया से रिलेटेड है, इसको प्री मानसून शावर्स बोलते हैं। काल बैसाखी जो है वो वेस्ट बंगाल से रिलेटेड है। चेरी ब्लॉसम अब कर्नाटका एंड केरला से रिलेटेड है। चेरी ब्लॉसम में कॉफ़ी प्लांटेशन के लिए अच्छा होता है। नॉर्वेस्टर आपका राइस कल्टीवेशन के लिए ऐसा अच्छा होता है। Mango shower south Indian states के लिए है क्योंकि मैंगो राइपनिंग के लिए अच्छा होता है। एंड बारडोली चीरा, बारडो चीला ये आसाम में होता है। इन लोकल लैंग्वेज में नॉर्वेस्टर को ही बार्डो चिल्हा भी बोलते हैं। ओके, क्योंकि ये जो लोकेशन होता है आपका ईस्टर्न इंडिया, फिर मालदा गैप है आपके बीच में, ये आपकी इंडिया हो गई। ओके, let me draw पूरा इंडिया। ओके, तो ये वाला आपका मालदा गैप हो गया, but south eastern states and Assam, तो ये थोड़ा आसपास का ही स्टेट है, बीच में आपको obviously Malda gap and Bangladesh and all चीज़ आ जाता है, बट uh, ये वाले प्लेस में भी बारडोली चिरा और नॉर्वेस्टर, नॉर्वेस्टर को बार, बारदोली चिरा लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं। तो नॉर्वेस्टर आपका ईस्टर्न स्टेट्स हो गया, काल बैसाखी वेस्ट बंगाल हो गया, cherry blossom Karnataka Kerala, mango shower south Indian states and Bardoli Chira आपका आसाम के लिए ही होता है और नॉर्वेस्टर इसको लोकल लैंग्वेज में भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट जो आपका न्यूज़ था वो रोहिंग्यास के बारे में था। अभी रो, रोहिंग्यास कौन है? ओके, रोहिंग्यास कौन है और रोहिंग्या के बारे में आप हमेशा न्यूज़ में आप ये भी देखते होंगे। तो जो रो, रोहिंग्यास हैं, इन लोगों को डिपोर्ट करने की बात हो रही थी, कर्नाटका को बोला गया था, बट कर्नाटका ने बोला कि उनके उनकी गवर्नमेंट ने बोला कि वो अभी उनको डिपोर्ट नहीं कर सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन पिटिशन डाला गया था कि जितने भी रो, रोहिंग्याज हैं उन रोहिंग्याज को डिपोर्ट किया जाए। डिपोर्ट करने का मतलब है जैसे कि आप इंडियन हैं, आप सिटीज़न हैं इंडिया के और आप, आपकी ये कंट्री है इंडिया, ओके, तो आपकी ये कंट्री है तो आप इंडियन है, बट रोहिंग्याज जो है ऐसे बोलते हैं कि ये म्यांमार के लोग हैं एंड ये लोग जो है ये मूव कर गए हैं इंडिया में, बट ये रेफ्यूजीज़ हैं, इन शॉर्ट ये रेफ्यूजीज़ हैं और इनका सिटीज़नशिप नहीं है इंडिया में। तो ऐसे लोगों लोग जिनका सिटीज़नशिप नहीं होता है उनको डिटेंशन कैंप्स में डाल दिया जाता है। तो आ, कर्नाटका ने बोला कि अभी उनको कोई जल्दी नहीं है ये काम करने के लिए। Okay, the Karnataka government has objected to a petition in the Supreme Court to identify, detain and deport Rohingya within a year, stating that there is no reason to take coercive action against or immediately deport them. Okay, तो डिक्लेयर्ड फॉरेन क्या होता है, क्योंकि रोहिंग्यास फॉरेन नेशनल्स है, मैंने आपको बताया, क्योंकि वो हमारे और आपके जैसे सिटीजन्स तो नहीं है, तो जो डिक्लेयर्ड फॉरेन होता है वो उस पर्सन को मार्क किया जाता है बाय फॉरेन ट्रिब्यूनल्स कि उन्होंने अपनी जो सिटीजनशिप है उसको वो प्रूव नहीं कर पाए after the state police border, जिसके वजह से उनको एक इलीगल इमिग्रेंट का दर्जा दे दी गया है। ओके, और जो लोग नॉन सिटीजन्स होते हैं उनको डिटेंशन सेंटर्स में भेज दिया जाता है। Such people are tried after the Assam police के बॉर्डर विंग के सामने उनको ट्राई किया जाता है अगर कुछ सस्पिशन हो कि ये फॉरेनर्स है। अभी फॉरेन फॉरेनर ट्रिब्यूनल्स क्या होते हैं, ये क्वासी जुडिशियल बॉडी होती है जिसको फॉरेनर ट्रिब्यूनल ऑर्डर और फॉरेनर्स एक्ट के द्वारा बनाया गया है और इसका कुछ कंपोजिशन होता है, ये तो आपका नहीं इंपॉर्टेंट है तो इस पैराग्राफ को आप स्किप कर दीजिए। इस ट्रिब्यूनल को सेटअप कौन करता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स इसको अमेंड की थी कि आपका फॉरेन ट्रिब्यूनल्स ऑर्डर 1964 को, और इसने एम्पावर किया है दोस्तों डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स के, हर स्टेट के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को इन्होंने एम्पावर किया है और यूनियन टेरिटरीज को to set up the tribunals, quasi judicial bodies to decide कि जो पर्सन वहाँ पे रह रहा है इलीगली इज अ फॉरेनर और अ नॉट. और पहले जो है ये पावर की ट्रिब्यूनल को कॉन्स्टिट्यूट करना ये सिर्फ सेंटर के पास थी, बट बाद में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इसको अमेंड करके बोला है कि नहीं, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है हर स्टेट्स में और यूनियन टेरिटरीज में, they can set up these tribunals. Okay, तो ओके, नेक्स्ट आपका जो है वो Ayushman Bharat health infrastructure mission से रिलेटेड है। जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी लॉन्च किया है PM Ayushman Bharat health health infrastructure mission, तो ये क्या है? ओके, इसको मोदी जी ने लॉन्च किया है सिद्धार्थनगर जो एक प्लेस है यूपी में, वहाँ से, to strengthen the health care infrastructure in the country, क्योंकि ऑब्वियसली आपने कोविड के टाइम में भी देखा था कि हमारी हेल्थ केयर सिस्टम काफ़ी कंट्री की ख़राब है and there is a need to improve these. तो गवर्नमेंट बहुत सारी स्कीम्स लेकर के आ रही है ताकि हमारा हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव हो। This scheme would be implemented in additional to National Health Mission. National Health Mission already चल रहा है, उसके साथ साथ इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा ताकि जितना गैप्स है क्रिटिकल हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ में, primary care, public health infrastructure में, रूरल अर्बन दोनों एरियाज़ में वो गैप कम हो जाए। और इस मिशन को जो ड्यूरेशन है वो दोस्तों छः साल है और ये दोनों रूरल एंड अर्बन दोनों के लिए है। इसमें health and wellness centres establish करने किए जाएंगे रूरल एरियाज में दोस्तों, जो 10 स्पेशली आइडेंटिफाई स्टेट्स है वहाँ पे, और आपका जो अर्बन एरिया में ऑल स्टेट्स, हर स्टेट्स के अर्बन एरियाज में आपका ये health and wellness centre establish किया जाएगा और प्रायोरिटी ज़्यादा बैकवर्ड एंड एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट को दी जाएगी। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान में देना है इस चीज़ के लिए। ये जो है आपका बोथ रूरल एंड अर्बन के लिए, लेकिन क्या अभी आ, सारे रूरल एरियाज़ में हेल्थ केयर सेंटर्स इस्टेब्लिश की जा रही है? नहीं, ये अभी टेन स्पेशली आइडेंटिफाइड स्टेट्स के रूरल एरिया में, बट अर्बन एरियाज़ के मैक्सिमम सभी स्टेट्स में ये चीज़ होंगे। ओके, नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका, गवर्नमेंट ने national steering committee for implementation of Nipun Bharat commission, एक कमेटी सेटअप की है गवर्नमेंट ने, national steering committee Nipun Bharat को इम्प्लीमेंट करने के लिए। तो निपुण भारत क्या है? निपुण भारत एक मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने लॉन्च किया है। इसको national initiative for proficiency in reading with understanding and numeric numeracy Bharat scheme भी बोलते हैं। इंडिया में ऐसा देखा गया है एक रिपोर्ट के द्वारा कि इवन तो बच्चे स्कूल जाते हैं फिर भी three to nine years age के जो बच्चे होते हैं वो ना ही नंबर्स या अल्फ़ाबेट्स को पहचान पाते हैं, ना ही बोल पाते हैं। तो इसलिए निपुण भारत स्कीम आई है और ये स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से रिलेटेड है। ये जो है वो कवर करेगी थ्री टू नाइन ईयर्स के बच्चों को और ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का ही पार्ट है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों? सिंपल से यही ऑब्जेक्टिव होगा कि universal acquisition of foundational literacy and numeracy दे पाएँ, ताकि रीडिंग एंड राइटिंग में बच्चों को दिक्कत ना हो। ओके, और ये जो डेट है आपका बाय 2026 2027 और ये इम्प्लीमेंट की जाएगी by department of school education and literacy. Okay, A five-tier implementation mechanism will be set up at the national, state, district, block, school level in all states and UTs under the aegis of centrally sponsored scheme of Samagra Shiksha. तो ये जो आपका समग्र शिक्षा स्कीम है इसके अंदर भी आ जाता है। अभी एजुकेशन का कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविजन है? पार्ट फोर कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है, पार्ट फोर हमारा directive principle of state policy होता है, उसमें आर्टिकल 45 एंड 39 एफ में हमारा एजुकेशन मेंशन है। ओके, उसके बाद forty second constitutional amendment act 1976 के द्वारा एजुकेशन को आपका स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट में मूव कर दिया गया था। ओके, उसके बाद जो eighty six amendment act, eighty six constitutional amendment act 2002 है, ये made education and enforceable right under article 21 A. Under article 21 A को eighty six constitutional amendment act के द्वारा डाल करके एजुकेशन को हमारा फंडामेंटल राइट बता बना दिया गया था। तो ये आपको एजुकेशन से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस याद होने चाहिए। तो चलिए हम थोड़ा क्वेश्चंस देख लेते हैं।
Nipun Bharat Mission initiated as a part of NEP 2020. PM Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission covers both rural and urban. Power to constitute the foreign tribunals lies with only center. Cherry blossom, Bardoli, Chirha, Kal Baisakhi are the varied name of tea in Assam region. Baglihar Dam lies on Jhelum River. तो आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए इस क्वेश्चन को। चलिए मैं आपको आंसर बताती हूँ। ये करेक्ट है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर भी आता है और ये बोथ रूरल एंड अर्बन ये भी आपका करेक्ट है। बट ये ओनली सेंटर नहीं होता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को पावर दी गई है और होम मिनिस्टर ने संशोधन किया था, अमेंडमेंट किया था आपका फॉरेनर एक्ट में, फॉरेन एक्ट में। और ये सारा नाम जो है ये मानसून सावर्स को या फिर इसको प्री मानसून सावर्स भी बोलते हैं। और बगलिहार डैम आपकी झेलम रिवर नहीं, चेनाब रिवर में है। तो चलिए दोस्तों, I hope you enjoyed the channel. Thank you. Please like, share and subscribe the channel. और पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए जिसका नाम है Sweven Learners, और ये नाम आपका इंस्टाग्राम आईडी का भी यही नाम है, तो आप हमें इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you, bye bye.